So hello guys welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएँगे आईफोन 13 सीरीज़ में ब्राइटनेस कीप्स चेंजिंग इटसेल्फ की आपको अगर प्रॉब्लम आती है तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे। ओके वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप जाएँगे सेटिंग्स पे, देन आपको सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना होगा ऑटो ब्राइटनेस इस तरीके से। देन आपका यहाँ पे ऑटो ब्राइटनेस ऑन होगा तो सिंपल आपको इसे ऑफ करना है। ऑफ करने के बाद जो है अब आप खुद से अपना ब्राइटनेस चेंज कर सकते हैं, ठीक है। या फिर अगर यह तरीका काम नहीं करता तो एक बार आप जो है अपने फ़ोन को शट डाउन करके आ, मतलब रिस्टार्ट करें। रिस्टार्ट करने के बाद फिर से आपको अपना ऑटो ब्राइटनेस को जो है अनटिक कर देना होगा, ठीक है। जैसे कि हमने आपको स्टार्टिंग में बताया था, शट डाउन करें आप लोग अपने फ़ोन को या फिर स्टार्ट करें, देन ऑटो ब्राइटनेस को आप लोग अनटिक करेंगे तो आप फिर अपने हिसाब से जो है अपना ब्राइटनेस को चेंज कर सकते हैं। Okay, so topic is cover. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.